नमस्कार, आज मैं B.A Part III के सिक्स्थ पेपर में आधुनिक गद्य विधाओं को जो आपको पढ़ना है उसके उसके अंतर्गत मैं संस्मरण और रेखा चित्र के विषय में आपको बताने जा रही हूँ। संस्मरण और रेखा चित्र दोनों आपस, जो ये दोनों गद्य विधाएँ हैं, ये आपस में मिलती जुलती हैं, बल्कि कई बार ये भ्रम हो जाता है कि ये संस्मरण है, इसे किसी एक विधा को उसे संस्मरण कहा जाए या रेखा चित्र कहा जाए। तो संस्मरण की परिभाषा देते हुए डॉक्टर रामचंद्र तिवारी ने कहा कि संस्मरण किसी स्मर्यमाण की स्मृति का शब्दांकन है। स्मर्यमाण के जीवन के वे पहलू, वे संदर्भ और वे चारित्रिक वैशिष्ट्य जो स्मरणकर्ता को स्मृत रह जाते हैं, उन्हें वह शब्दांकित करता है। मतलब स्पष्ट है कि जब लेखक के पास कुछ अतीत की ऐसी स्मृतियां होती हैं जो जिन्हें वो भुला नहीं पाता और वो उसके वर्तमान जीवन पे कहीं ना कहीं प्रभाव डालती हैं, उस अनुभव से वो कुछ सीखता है और उस सीखने के क्रम में जो पूर्व की स्मृतियां हैं वो उसके अंतर्मन में रह जाती हैं और उन्हें वो एक कहानी, एक निबंध के रूप में या एक लेख के रूप में जब प्रस्तुत करता है तो उसे संस्मरण कहते हैं। अब संस्मरण में दो चीजें अवश्य होती हैं, एक तो पूर्व की स्मृतियां यानी अतीत की स्मृतियां और उसका अनुभव या उसका प्रभाव, जो पूर्व की स्मृतियां हैं उसका प्रभाव आपके वर्तमान के जीवन पर पड़ रहा हो, तभी वो संस्मरण का रूप लेता है। निबंध के रूप में भी हो सकता है, साधारण लेख के रूप में भी हो सकता है ये, लेकिन उसमें अतीत और वर्तमान दोनों जुड़े होते हैं। इसके साथ ही अनुभव, जो अनुभव, अब ऐसा नहीं कि आपने किसी के मुंह से कुछ सुना और वो आप वो आपने लिख दिया तो वो संस्मरण नहीं कहलाएगा। संस्मरण वो है जो लेखक के जीवन में घटित हुआ रहता है, जीवन ने, लेखक ने उसे स्वयं अनुभव किया रहता है और वो स्मृतियां जो होती हैं वो स्मृतियां जब वर्तमान जीवन में कहीं ना कहीं उसके जीवन को प्रभावित करती हैं, उसके अनुभव को प्रभावित करती हैं, जो कुछ भी वो सोच रहा है उस पहलू को प्रभावित करती हैं, तो उसे वो जब लिखता है तो वो संस्मरण कहा जाता है। संस्मरण आप के रूप में आपने बहुत सारे जो आपने पीछे के कक्षाओं में पढ़ा है उसमें आप महादेवी वर्मा को आपने बहुत पढ़ा है, तो उनकी बहुत सारी जो पुस्तकें हैं वो संस्मरण के रूप में है। एक पुस्तक है उनका पथ के साथी, एक पुस्तक है मेरा परिवार। जैसे पथ के साथी में उन्होंने मैथिली शरण गुप्त, निराला जी, जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंद चौहान, इनके विषय में उन्होंने जो उनके साथ जुड़ी उनकी स्मृतियां हैं वो उन्होंने उसमें प्रस्तुत किया है। तो ये होता है संस्मरण। आपको आपको शायद इस उदाहरण से ज़्यादा समझ में आए कि उन्होंने जो समय बिताए मैथिली शरण गुप्त के साथ, थोड़ा ही समय है वो, लेकिन उनसे जो कुछ भी सीखा, उन्हें वो दद्दा कहती थी, दद्दा नाम से उन्होंने लिखा है संस्मरण, और वो मैथिली शरण गुप्त से जो भी उन्होंने सीखा वो वो याद करती हैं। और इनके साथ ये भी जब आप वो पढ़ेंगी तो आपको लगा लगेगा कि जो उन्होंने उनके साथ समय व्यतीत किया है उसका प्रभाव आज के जीवन पर भी पड़ रहा है, पड़ा उनके। जब उन्होंने ये संस्मरण लिखा उस समय उसका प्रभाव उन्हें दिखाई देता है। इसी तरह सुमित्रा कुमारी चौहान हो या जयशंकर प्रसाद हो या निराला भाई कहती हैं वो, या महात्मा गांधी के साथ की स्मृतियां हैं, रविंद्रनाथ टैगोर के साथ की स्मृतियां हैं, इन सबको उन्होंने इस मेरा परिवार संस्मरण में लिखा है। और दूसरा जो है मेरा परिवार में, पथ के साथी, सॉरी पथ के साथी में उन्होंने इन्हें रखा है। और मेरा परिवार में जो पशुओं के साथ उनके संस्मरण है, जैसे गिलहरी, इस, इसके बाद आपके कोर्स में था इंटर में आपने पढ़ा है गौरा। गौरा एक गाय की कहानी है जिसमें वो उसको याद करती हैं और तब वो उसके विषय में लिखती हैं। अब गौरा को कुछ लोग संस्मरण भी कहते हैं और कुछ लोग रेखा चित्र भी कहते हैं। तो रेखा चित्र की क्या विशेषता है? रेखा चित्र में जैसे संस्मरण में है कि वो एक विशेष, आप जो कुछ भी लेखक लिखता है संस्मरण में, उसमें वो कहीं ना कहीं प्रस्तुत होता है, आत्मीयता होती है एक उसकी, वो वहां पे प्रस्तुत है और तब वो संस्मरण कहलाता है। वो उसके बगैर नहीं हो सकता, क्योंकि उसका वो अनुभव कर रहा है, जो कुछ भी उसने अतीत में सीखा है या जो उसके साथ उसका जो समय व्यतीत हुआ है, उसका जो अनुभव है, उसकी जो स्मृतियां हैं, वो कहीं ना कहीं उसको प्रभावित कर रही हैं और वो स्वयं भी वहां विद्यमान होता है। ये संस्मरण की एक विशेषता है, स्वयं साक्षी होना। मैंने कहा ना कि ऐसा नहीं है कि आपको किसी ने कोई अपने अनुभव सुनाए और उनको आपने प्रस्तुत कर दिया तो वो संस्मरण नहीं कहलाएगा। लेकिन रेखा चित्र जो है, रेखा चित्र में और संस्मरण में थोड़ा सा ये फर्क है कि रेखा चित्र में जैसे कि कलाकार रेखाओं के माध्यम से आर्ट्स बनाते हैं ना हम, तो रेखा खींचते हैं और उसके माध्यम से हम कोई चित्र बनाते हैं, लेकिन आ, आ, बनाते हैं तो वैसे जैसे ही वहां कलाकार रेखाओं के माध्यम से चित्र बनाता है, यहाँ भी स्मृतियां तो हैं पर यहाँ लेखक स्वयं उसमें उपस्थित नहीं होता है।
लेकिन जब आप गौरा पढ़ेंगी तो उसमें आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं महादेवी वर्मा तो हैं, लेकिन फिर भी उन्होंने जितना एक रेखा के माध्यम से, मतलब एक वर्णात्मक रूप में गौरा के रूप को प्रस्तुत किया है, गाय के जो चित्र हैं, गाय की जो, गाय का जो स्वभाव है, गाय का जो रूप है, वो किस तरह का उसका जो वर्णन किया है, चाहे उसकी वो आंखें हों, चाहे वो उसके कान हों, या उसकी सींग हो, या उसका स्वभाव जो हो, जो कोमल स्वभाव है उसका कि वो सबके साथ घुल मिल जाती है, तो इस तरह जो उन्होंने प्रस्तुत किया है वो आप देखेंगी एक उसका रेखा चित्र ज़्यादा है। तो इसीलिए ये कहा जाता है कि वो रेखा चित्र है। कुछ इसे संस्मरण में भी रखते हैं और कुछ विद्वान रेखा चित्र कहते हैं, लेकिन उसे रेखा चित्र के अंतर्गत ही मान सकते हैं हम। तो ये है संस्मरण और ये है रेखा चित्र। सबसे पहला संस्मरण डॉक्टर पद्म सिंह शर्मा ने लिखा था, जिन्हें जिन्हें स्थान दिया जाता है हिंदी साहित्य में, वो एक नवीन विधा के रूप में, और बहुत सारे हुए हैं संस्मरण जो जिन्होंने संस्मरण लिखा, और ये बिल्कुल आधुनिक विधा है, आपको पूर्व में ये विधा दिखाई नहीं देती है। इसमें जो संस्मरण है उसके रेखा चित्र जो हैं उसमें जो मुख्य हैं वो हैं पद्म सिंह, श्री राम शर्मा, बनारसी दास चतुर्वेदी, राम वृक्ष बेनीपुरी, प्रकाश चंद्र गुप्त, महादेवी वर्मा, माखनलाल चतुर्वेदी, सेठ गोविंद दास, डॉक्टर नगेंद्र, विनय मोहन शर्मा, जगदीश चंद्र माथुर इत्यादि महत्वपूर्ण प्रतिभाएं हैं। अब संस्मरण और रेखा चित्र में जो भेद है वो बहुत ही सूक्ष्म है। मैंने कहा ना आपको, बनारसी दास चतुर्वेदी ने लिखा है, मैं उनके शब्दों में बताती हूँ। संस्मरण, रेखा चित्र और आत्मचरित्र, इन तीनों का एक दूसरे से इतना घनिष्ठ संबंध है कि एक सीमा दूसरे से कहाँ मिलती है और कहाँ अलग हो जाती है, इसका निर्णय करना कठिन है। तो ये ये है संस्मरण और रेखाचित्र। चूंकि ये टिप्पणी के रूप में आते हैं और छोटी ये आधुनिक विधा है, तो इसको मैंने बहुत संक्षिप्त में आपको, संक्षिप्त में इसकी सारी विशेषताओं को मैंने आपको बता दिया कि आप ये याद रखिए कि संस्मरण वो है जिसमें लेखक स्वयं उपस्थित होता है और जो पूर्व में उसने उसकी जो स्मृतियां हैं वो स्मृति आधुनिक जीवन को, वर्तमान जीवन को जब प्रभावित करती है या उससे अनुभव लेती है तो उसको वो याद करता है और तब वो लिखता है। जब वो उसको लेख के रूप में, निबंध के रूप में प्रस्तुत करता है तो उसे संस्मरण कहते हैं। और रेखा चित्र में जो आपकी स्मृतियां हैं उसको हम रेखाओं के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं, लेकिन वहाँ स्वयं उपस्थित नहीं होते, और यही इन दोनों में भेद है। लेकिन दोनों में आत्मीयता आवश्यक है। जब तक आत्मीयता लेखक की नहीं होती है उन स्मृतियों से, तब तक संस्मरण और रेखाचित्र बहुत सफल नहीं होते हैं। धन्यवाद।